सब्सक्राइब देखते हैं सब्सक्राइब आप फ्री रहें कोई टेंशन मत लीजे सब्सक्राइब लेकिन इसके बाद आप जो फिल्म बढ़िया था लेकिन इसके बाद आप जो फिल्म बनाने वाले हैं क्या वो भी इतनी ही बढ़िया होगी मेरे हाथ में यह सर्फ एक फाइल नहीं है यह मेरी जिंदगी है इंस्पाइड बाइट्रू स्टोरी सर जब दो दिल एक दूसरे से प्यार करते होना तो वो दो नहीं एक हो जाते हैं यह होती है एक सची प्रेम कहानी जिसके उपर यह फिल्म है जब एक इंसान किसी दूसरे इंसान पर भगवान जितना भरोसा करने लगे और उसे पूझने लगे इसी को प्रेम कहते हैं मतलब साहस, विश्वास और सहन शीलता जिसे वज्र भी ना तोड़ सके उसी को प्रेम कहते हैं कि अगे की स्टीक पेज्ट तीस्यूंपे दर्झन सस्ता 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 तीस अई थीस ग॔र छाता है एंग या थी Nepसंट मिलें थे ठीक है ठीक है आव आव सीनु गंगाधर ये देखो कौन तुम्हारा इंतिजार कर रहा है ये सब लोग बच्पन के दोस्त हैं यही पर जन में है और यही पर बड़े हुए है कुछ चोटा मोटा काम करके ये लोग अपनी जिंदगी गुजार रहे हैं इसे स्कूल में अभी सीटिय नहीं आती थी जो हरोज मास्टा जीसे मार खाता था आज वो इतना बड़ा आदमी बन गया है ए चाहे जोबियो हमारा एक दोस्त आज इतनी बड़ी पोजीशन पर पहुँच कया हमें उसके उपर गर्व होना चाहिए यार अरे देखो तो उधर पोस्टर बदल गया है वहेश बाबू की अगली फिल्म दुगुडु का पोस्टर लग रहा है अरे भाई अपना दोस्त है ना चंदू वो इसी डिरेक्टर के साथ असिस्टिंट डिरेक्टर है तुझे याद है ना हमारे क्लास में वो सुझाता नाम कीक लड़की थी हाँ व सब लोग पतानी कहां कहां सेटल हो गए होंगे उन सबसे मिलना पहले जितना आसानी क्या पता हो पैचाने भी नहीं तू सही बोल रहा है महेश अरे ऐसा क्यों सोस्ते हो हम सब मिल करी रहेंगे मैं आपके विचारों की कद्र करती हूँ लेकिन प्राक्टिकली देखने जाएं तो यह मुश्किल है इतने पुराने स्टूरेंस उनके वही पुराने अड्रेस पर मिल जाएं इस बात की गुंजाईश बहुत कम है मेरी बात मानिये तू रहने दीज़े मैटम आप उसका एड्रेस देदीजिए हम लोग कुछ भी करके उसे धून लेंगे मैटम ओके चल ठीक है अब पहला फोन किसको लगाओ बता वो कृष्णा को लगा एबीसीडी वाला वही जो यूसे में है झीजिए ओड़िशन झीज़े तूर? वहाओ, बदाओ, वहाओ, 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 यहाओ? And, that's one thing. Excuse me sir. Yep. Call from India. Excuse me guys. We'll be back in a minute. Who's this? Who is this? Sorry, who is this? Ch debit, America and you just said all of us? Do you remember? Do you have any help? कौन बोल रहे हैं आप अरे बच्पन में तेरी साइकल चुरा कर जो फिल्म देखने गया था ना वही साइकल चूर बोल रहा हूं है सेनु तु बात कर रहा है क्या हाहां सीनु यर कैसे हो तुम लोग ठीक हैं तु बता तू अगदम बढ़िया हो अपने चंदू जिलानि गंगा धर यह सब लोग कैसे हैं अरे वह सब लोग एकदम अच्छे हैं तुझे पता है मेंने फोन क्यों किया है हम सब बच्पन के दोस् फॉंक्षन कभ है इस महिने की पंद्रा तारिख को है भाई सबको बुलाया क्या हाँ बुलाया है राधा को भी बुलाया है हाँ राधा को भी बुलाया भाई मैं जरूर आउंगा मैं हाँ मैं जरूर आउंगा मैं जरूर उंगा सeldड़ एंगा मा, मा, आप कहा हो मा, अरे वा, देखो तो कितना खुश हो रहा है, जरूर ये इंडिया जा रहा होगा, तेरे पापा को पता चल लही गया, हाँ पापा, प्रोग्रम कल ही फिक्स हुआ है, क्रिशनपूरम के स्कूल में एक छोटा सा फंक्शन है, उसे अटेंड करके एक हफ्ते में आ जाओंगा, अशिरवाद दो पापा, खुश रहा हो, मा, जुग-जुग जीयो, कितने सालों बाद, आज मैं खुद के करीब जा रहा हूँ, मैं अपने मिट्टी के पास जा रहा हूँ, सब को अपना गाओं अच्छा लगता है, लेकिन मेरे लिए, मेरा गाओं, मेरी चाहत है, मेरी चान है, मेरी आराधना है, उसकी यादें, मेरा घर, मेरा स्कूल, मेरे टीचर्स, क्रिश्नामा, फ्रेंड्स, सब को मिलने जा रहा हूँ, और उन सब से मिलने से भी ज्यादा, मुझे उस पल का इंतिसार है, जब मैं फिर से राधा से मिलूँगा, कहां हो तुम राधा? ड्राइवर, कार रोकना? यह बस्टॉप तब ऐसा नहीं था, यहां कितना कुछ बदल गया है, कुछ कहानियां यहां से शुरू होती हैं, और यहीं पर खत्म हो जाती है, लेकिन मेरा प्यार गाउं से शुरू हुआ था, और आज देखो, मुझे यहीं पर लाकर खड़ा कर दिया, यह बस्टॉप श च्छाओं देता है, बारिश में च्छाता देता है, और जिन्दकी भर एक प्यार की तरह याद भी रहता है, यहीं से जोड़ी बहुत सारी यादे हैं, मेरा सफर यहीं से शुरू हुआ था, यहीं से जोड़ा लादे हैं, यहीं से जोड़ा हैं इस अर्ड़ाकर शritut झाल यह सब हैं मेरे स्कूल के टीचर्स जिनोंने मुझे शिक्षा के साथ साथ संसकार भी दिये यह रागभेंदर सर आज मेरा जो स्टेटस है मेरी इतनी शोहरत है यह सिर्फ और सिर्फ इन ही की बदौलत है यह है लक्षमी नारा एंसर बोर्ड पर स्पेलिंग लिखनी है सबसे पहले कौन लिखेगा ओए क्रिष्णा तू आजा बेटा राम लिखना है मुझे राम और रम का फरक नहीं पता था लेकिन इन्होंने मुझे अच्छे से समझाया राम लिखने के लिए कहा तो रम लिखता है जो मेरे लेट में खड़ा है वही है मेरा बेस्परेंड चंदू यह फिल्मों के पीछे पागल है जिस दिन हमारा इसके साथ अटेंडन्स मिस हो गया तो समझलो की दीवार पर से फिल्म का पोस्टर भी बदल गया सुपरस्टर की फिल्म थेकर जरूर जाएंगे अगर गय ना तो मास्टर जी बहुत मारेंगे अब मारेंगे तब ना जब उन्हें पता चलेगा हम लोग अभी यही से भाग लेते हैं रेडी हो ना रेडी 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 कैमरा स्टार्ट अक्शन अरे जिलानी पैसे दे दे तू लेकर आया था ना मेरे पास कुछ नहीं है पैसे नहीं तेरे पास वन टू थ्री पागो अरे कहां बाग रहा है क्यों रे सबके पैसे कौन देगा मुझे तो कुछ भी नहीं पता दादी मुझे उन्होंने साथ बुलाया इसलिए मैं आ गया मुझे लगा उनके पास पैसे होंगे मेरे पास पैसे नहीं है आप चाहे तो इसे रख लीजिए तू बस पेट भरके खा मेरे बच्चे पेट भरके खा तेरे जैसे प्यारे बच्चे को भूखा नहीं रहना चाहिए अरे क्रिष्णा यहां बरूं बापा हाँ चल बेटा बहुत सारा काम है हमें बाजार जाना है चल यह स्कूल है कोई आपका गार्डन नहीं मैं यहां पर पढ़ा रहा हूं और आप अंदर आकर अपने बेटे को ले जा रहे हैं तभी इस नाम की चीज नहीं है क्या बास्ट आप इनसे बहस क्यों कर रहे हैं कोई फाइदा नहीं है चली हमें बाजार जाना है चला जा दिन बीटते गए और सेवंध का रिजल्ट आ गया यातुराम सर पास राम बाबू सर पास मोहन सर पास सोमू सर चंदू पास येस क्रिष्णा फेल हां मैं फेल हो गया सर अब मैं सब्सक्राइब कर जा सकता हूं नहीं तो आप तुम लोग बच्चे नहीं रहे आप तुम लोग बड़े हो गए हो समझ में आ गया ना अगर तुम में से कोई हाफ पेंट पहन कर आया है तो वो खड़ा हो जाए है है कियो फुल पेंट पहन कर क्यों यह आया मेरे पापा ने फिर नहीं दी सर बोले तिर पास चड़ी है न पारत पेंट कर क्या तurm phi már तो यह चड़ी पहन कर तू तीर मार लेगा क्या इसे भी उनके हाथ में दिया आना चाहिए था न्यू एड्मिशन सर नमस्ते सर नमस्ते बिटा क्या नाम है तुम्हारा राधा वेरी गुड नेम जाओ जाकर बैट जाओ बच्चों तुम लोगों से मैं एक सवाल पूछने जा रहा हूं भारत देश की राजधानी कौन सा शहर है है क्रिष्णा सर तु जवाब दे पता नहीं सर गधा कहीं का राधा तुम बताओ बिटा नियू दिल्ली सर वेरी गुड राधा की तरोश्यार बनो है तु इधर आ नालायक कहीं का शर्म नहीं आती है तुझे इस गधे को जरा अकल आ जाए इस एक चमाट दे तो जरा एक तो पहले ही उसे देखकर मैं हो गया था उपर से सर ने उसको मेरे सामने खड़ा करके आखों में आखे डाल कर देखने का मौका दे दिया राधा की मासूमियत को देखकर मुझे उस वक्त बहुत ही सुकोन मिल र सब्सक्राइब करने के लिए पहली बार मैंने बुक हाथ मेली हमारे देश का क्या है कल के क्वेश्चन का जवाब मुझे आता है सर बताओ फिर भारदेश की राज़ानी न्यू दली आंधर प्रदेश हाइद्रबाद कर नाटक बैंगलरू तमिल नारू चनई ओड़ी साब सर सारे देशों के राज़धानियों के नाम भी बोलूँ क्या सर दो चल इधरा सर इधरा अब मिला मुझे अप्रीसियेशन मैं भी खुश हुआ सर ने कंधे पर हाथ रखकर मुझे शाबाशी दी रादा विब बहुत खुश हुई उस वक्त ऐसा लग रहा था कि मैं बाल चंदर की कोई फिल्म देख रहा था उसके बात तो सर से मार की जगा शाबाशी लेने के लिए और रादा को इंप्रेस करने के लिए मैंने पढ़ाई शुरू कर दी अब जो लड़की पसंद आई है उसके साथ जान पहचान तो बढ़ानी पड़ेगी इसलिए उस उम्र में जो मेरे दिमाग में आया वो मैंने किया किसी ने हवा निकाल दी क्या मैं हवा भर दू राधा से दोस्ती करने के लिए मैंने कितनी बार हवा निकाली और कितनी बार हवा भरी थी मुझे भी नहीं पता पर उसे देखते हुए जब मैं हवा भरता था तो मेरे दिल को बड़ा सुकून मिलता था okay thanks yes मेरे मांगते ही उसने मुझे नोट्स दे दिये और अगर किसी के मांगते ही कोई उसे नोट्स दे देता है तो इसका मतलब है वो उसे पसंद करता है और नोट्स के बदले में अगर कोई किसी को कुछ देता है इसका मतलब वो भी उसे पसंद करता है क्या हुआ तुम यहां क्यों खड़े हो राधा तुम बहुत ज्यादा इंक पेन यूज़ करती हो जिसकी वज़े से तुम्हारे लिखे हुए अक्षर खराब हो सकते हैं और इसलिए मैं तुम्हें यह रेनॉल पेन गिफ्ट कर रहा हूं ले लो थैंक यू कृष्णा क्रिष्णा बुलाया मा बथा मैं इसमें पांच रूपे रखे थे तुने लिये हैं क्या बेटा मामा मैंने लिये थे वो लिखनी के लिए पेन लेना था इसी Hut तूने लिखने वाली जल्दी आहीं ना दो अमने डुको आ रही हूँ। भाया, मैंने जो पैसे रखे थे, मेरे बेटे ने उससे पैन खरीद ली, जब अगले हफ्ते आओगे ना, तब मैं इसे खरीद लूँगी, अभी से ले जाओ। अगले हफ्ते आपके पास नोटों के बढ़नल रहेंगे क्या, छे, पैसे नहीं रहते तो लेते क्यों हो, जाओ यहां से, बेटे ने पैन खरीद लिया, जैसे पन लिखकर पुरी दुनिया में नाम रोशन कर्मेवाना है। उस दिन मैंने मां को रोते हुए देखा, मां को ये दुख नहीं था कि वो बिंदिया ना ले सकी, लेकिन किसे ने उसके बेटे को भला बुरा कहा था, इसलिए उसकी आँखों में आशू थे, और उन्हीं आशूं को पोचने का मैंने फैसला किया, इंटर एक्जम पास करके के मैं कॉलेज में आया, राधा ने भी मेरे साथ एंटरमेडियेट में एडमिशन लिया, राधा, यह फूल तुम्हारे बालों में बहुत अच्छा लगेगा, राधा, सच में, राधा को दिया हुआ वो फूल तो मुर्शा सकता है, लेकिन राधा पलट कर मुझे जो स्माइल देती थी न, वो कभे मुर्शा नहीं सकती, मैं कम इन सर, मैं कम इन, यह मेरी सीट है, मेरी सीट है, मेरी सीट है, जरा सरग उदर, कृष्णा, रुको, क्या हुआ, क्रिश्णा, तुम्हें मुझे जो फूल लाकर दिया था न, वो अब तक मुर्शाया नहीं है, कहां से लाई थे तुमेंसे, हां, हां, वहां से, क्रिश्णा, मुझे भी वहां लेकर चलोगे, प्लीज, हां, पिसलन हैं देखकर वाउव रादा स्यादा आगे मच्छाओ हां क्रिष्ना!! क्रिष्ना!! राथान। यह बहाँ देखा बहाँ देखा बहाँ देखा बहाँ देखा राथाफदा बहाँ देखा डैवा झाल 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 क्यूंतु के बहुतु है एक रफॉतृरी आप द्रॉरे एक दिएक रिंज्य कॉर्व करते हैं कि दुवर्व दुनौ और रतु कॉछ मत भींदागी है ए वो सूसाइड पॉइंट है तू उसे वहां क्यों लेकर गया अरे इसलिए गौवर्मेंट ने वहां डेंजर प्लेस का बोर्ड भी लगाया हुआ हम लोग वहां गए भी और वापस भी आ तो अब तुम लोगों को क्या प्रॉब्लम है अरे तू उसे वहां लेकर गया ना इ जितना आएगा उतना ही लाना तिंग तिंग मम्मी हां पूरी दुकान हमारे घर पर आ गई मा दुकान हमारे घर कैसे आ सकती है क्रिश्ना राधा का क्लास्मेट हूं अंदर आ जाओ बेटा राधा क्रिश्ना आया है तेरा क्लास्मेट कॉफी लेकर आ अरे देख क्या रही हो अंदर लेकर जाओ बहुत अच्छी है सब्जिया फ्रेश है ना थैंक यू सब कुछ हमारे खेत का है हम लोग उगाते हैं ओ ऐसा आपके खेत में ऐसे किलो किलो में सब्जियों क्या किलो क्या क्विंटल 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 उगती है यह तो ऐसी बांद कर आ गया था जाओ जाओ अंदर लेकर जाओ ऐसा कुछी लोना कृष्णा तुम्हें बुखार आया है क्या अब ठीक हूँ फिर कॉलेज कब से आओगी कल से ही आजाओंगी मैं चलता हूँ आण्टी मैं चलता हूँ अँटी है आप खेटें सबजी के साथ साथ वजन भी उगाते हैं क्या हुआ समझदार हो हुआ कॉलेज के क्लास रूम से ज्यादा लॉंच टाइम इंपोर्टन लगता था कृष्णा नदी के पास सब का बैठ कर लॉंच करना बहुत अच्छा लगता था कि कुसुम तु अंड़ा खा रही है तु तो बज़िटेरिन है ना अरे यह मेरा टिफिन नहीं है सुधा का है रोज आलू बैंगेन बिंडी लॉकी खाकर बोर हो गई थी इसलिए आज से सब खाना शुरू कर दिया कृष्णा राधा ए ठांबहा खब घो, यह है जब सुभाइ खाना óumer love राधा दिटेखशं जब सुभाइखरसέ निकलता हूं तो दुपैरका खाके निकलता हूं और पर वापस साम को जाके खाता हूं फिर वापस जाके खाता हूं अ यह लो नहीं राधा तुम कह लो मैं दे रही हुँ ना खालो राधा वो वहां क्या लिख रहा है अपनी श्रद्धा मैं कुछ समझा नहीं हम लोग भगवान की पुझा क्यों करते हैं क्योंकि हमें उन पर विश्वास है कुल देवी के बास ही जाकर सब बचों के लिए मनत क्यों क्यों विश्वास है यहां के लोगों को इस नदी पर बहुत विश्वास है पर्थर पर अपनी इच्छा लिखने से पूरी हो जाती है कि सच में विश्वास करो कृष्णा जब मुझे भी कोई दुख होता है तो मैं भी यहीं आकर इंसे कहती हूं और यह सुनती भी है और फिर अपने प्रबाह में मेरे सारे दुखों को वहां कर ले जाती है वहां पर देखो सुजाता ने भी लिखा हुआ है आएस बनने के यहां के लोगों को इस नदी पर बहुत विश्वास है पथर पर अपनी इच्छा लिखने से पूरी हो जाती है आज तो मैंने अपने दिल की बात लिख दी है अब उस दिन का इंतजार है जब राधा अपने दिल की बात इस पर लिखेगी जगे मेरी है यह जगे मेरी है तुचल मैं आती हूँ क्रिष्ना जब आप लेंज करते हैं अरे मैं अभी घर से खाना खाकरी आया हूँ तुम कर लो जब तुमने खा लिया ठीक है कि अ कि अ कि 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 अरे क्रिष्ना पारिश बहुत तेज हो रही है समहल कर जाना ठीक है बाबु भाई कि कि हुआ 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 है क्यों रे उन्जादा उबाल मार रहा है तेरा आप क्या बात कर रहे हो मैं कुछ समझानी भाया हमारे लड़के की बीच में क्यों आ रहा है जगा उसकी है भाया अगर कोई गल्ती हुई तो मैं माफी जाता है मैं फिर कभी उजगे पर नहीं बैठोंगा जाने दिशे भी एई इंटाग्यूलियर हो क्या उसका मारो इंसे पत्तर भेक्के मारो एई य यहत विरल्ड़ झाल विरल्यदा विरल्यदा ले लेघ। यह ज्हार बख्जान वर्णान के बाता है कि आरे तू चिंदा क्यों करता है हाभ देख धarls कि है हुआ मैं है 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 हा हा है इस हुआ हुआ और जान देनी पड़ी तो दे दूँगा लेकिन राधा नहीं दूँगा तो चल अपने जान दे ही दे जान तुछे दे दूँगा तो राधा कैसे मिलागे क्या बोल रहा था हाँ हम माफ कर दो भाई अब हम लोगों को पता चल गया है भाई कि आप प्रेम करने वाले हीरो है और हम लोग विलेन है अगर तुझे जगा चाहिए थी तो जगा मांगता ना वो दे देता राधा का नाम क्यों लिया तुने मारो इसे प्यार और प्रेमी के बीच आने वाले मिनिस्टर को भी हीरो ने धो डाला तूसरी फिल्म में कमिशनर भ लनकों को कभी उंगली नहीं करने का अगर करेंगा तो जैसी तरि अभी धिलाइव भी हुई ना वैसीS दौे ही होगि मुझय मैं क्या समाझ है मेरी बट्टी गुल है बस अब बहुत हो गया मैं और इंतिजार नहीं कर सकता क्या सिर्फ लड़की लड़कियों से प्यार करते हैं लड़कियां प्यार नहीं कर सकती तुम्हारी आँखों में देखने के बाद मुझे यह यकीन हो गया है कि तुम भी मुझसे प्यार करती हो बोलो इकरार करने से डर हमने दिल ही दिल में एक दूसरे का होने का फैसला कर लिया है क्योंकि हम प्रीमी है ठेक है मैं ही पहले बोल देता हूँ आय पहला वर्ट गरेक्ट है आके बोलो बोलो आय बोल कृष्णा बोल अरे क्या हुआ तुझे एक पेच का डायलोग तुने फटा फट बोल दिया और यह तीन शब्द तुझसे बोले नहीं जा रहे है यार तु समझ क्यों नहीं रहा डिरेक्टर आने वाले हैं यह ड्रामा नहीं मेरी लाइफ है यार अरे क्रिश्णा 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 क्या हुआ यह वह ड्यालोग बदल दे यार क्या इस सीन का अई लव यू इस तो में ड्यालोग है मेरी लाइफ कभी वही में ड्यालोग है अरे क्रिश्णा यह सिर्फ ड्रामा है यार ड्रामा होगा तेरे लिए लेकिन मेरी लिए तो लाइफ है और मैं राधा से पहली बार यह शब्द बोलने चाहरा था जब भी मैं उसे यह शब्द बोलू तो उसे मेरे प्यार को एक्से ए तुम मिडल क्लास प्रेमी ऐसे ही होते हो तुम्हारी लव स्टोरी सुनने के लिए अच्छी है प्यार करता है तो इक्रार भी कर वरना उसकी शादी कहीं और हो जाएगी और तू ऐसे ही रहेगा मैं कहा रहा हूं तेरी उम्रे ऐसे ही बीतेगी कोई डायलोग बोलने वाले को ढूंड़ो रहे है चंदू आई लवी बोला डायलोग मैं बोलता हो ना तू बोलेगा हलो यह लव सीन है तुम्हारे वेट को सूट नहीं होगा अरे तो क्या हुआ ट्राई तो करने दो मुझसे मोटे लोग प्यार करते हैं मैं तो पिर भी पतल अगर किस्मत अच्छी रही तुम लोग पट गई तो प्यार हो जाएगा और प्यार हो गया तो अप ए चंदू मारा कियो भाई तांकियो चंदू मैं भी मार नहीं वाली थी तुमने ही मार थी हां मैंने कुछ गलत बोला है कि अरे तेरे जैसे को चपल से मारना चाहिए I love you का मतलब यह नहीं होता कि मैं तुझसे प्यार करता हूँ इसका मतलब होता है कि मैं जिन्देगी भर तुम्हारे साथ रहूंगा नाटक में भी मैं तुम्हें यह नहीं बोल सकता क्योंकि मेरे हिसाब से साथ जीने से लेकर साथ मरने तक का वादा होता है और इसलिए मा हाँ मैं कॉलीज जा राहा हूँ मा यह क्या आज तो तेरी चुट्ती थी ना आज कॉलेज में मुझे बहुत-भूटन एक्जाम देने जाना थे मा इसलिह में जा रहा हूं ओ अच्छाष रुख मैं तेरा डबा लेकर आती हूं मामा मैं खाना नहीं लेकर जाओंगा मैं एक्जाम देने जा रहा हूं जल्दी आ जाओंगा जरा इधर आना मुझे गुड़ लग दो कृष्णा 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 अब क्या हुँ अमा रात बर जाकर तुने पढ़ाई की इतनी महनच से यह लिखा था और तो इसे भूल कर जा रहा था कृष्ण पेपर में यहीं सवाल आ गया तो यह ले लेकर जा लेकर जा बेटा मैं घर जाकर भगवान से प्रात्ना करूंगी तो एक्जाम में पास हो जाए जा बेटा जा वरना एक्जाम में लेठ हो जाएगा जा बेटा जा हाँ आज कॉलेज नहीं गए एक जोटी सी प्रॉब्लम है कैसे सॉल्व करनो समझ नहीं पा रहा हूं इसलिए प्रॉब्लम किसकी है बताओ मैच्स या केमिस्ट्री की तुम ही मेरी प्रॉब्लम हो हां मतलब तुम्हारा पसंदीदा सब्जेक्ट है यह बोलना चाहता था मैंने ठीक है मैडम यह कोई बड़ा इश्यू नहीं है मैं देख लूँगा आप जाईए लेकिन सर्व देखिये मैडम यह कॉलेज है यहां स्टाफ का लीव लेटर लिखना और स्टुएंट्स का लव लेटर लिखना एकदम कॉमन है आप टेंशन मत लीजिए यह प्रिंस्पल हमेशा यही देखता आया है अरे यह सेक्शन में से कृष्णा को बुलाओ सर यह क्या है यह तुने ही लिखा है ना मैं कौन वरने का करोड़ोपती का सवाल नहीं पूछ रहा बस तरी रैटिंग है यह कंफर्म कर रहा हूं लड़की को ज्यादा चालाक मत बन हमारे इस कॉलेज में डेड़ सो लरकिया हैं किसको लिखाता यह बता राधा को सर नाम लेते वे तेरी आवाज में बड़ी कशिश पैदा होगी कहीं ज्यादा डीप लव तो नहीं हो गया ना पता है यह लेटर उसकी मा के हाथ लग गया राध भर सो नहीं पाई वो आरे राधा, आरे राधा, आसो महा की शरद रात्री, रासलीला है ब्रिज में, रासलीला है ब्रिज में राधा भी तुझसे प्यार करती है क्या. यह ही तो डव्ट है सार मतलब तुम लोगह का ठूश लव है है ना लिकिन इस बात का क्या सुबूत है तेरे पास एविडेन्स यह है कि वो मुझे देखकर पलट के मुस्कुराती है सामने आती है तो बात करती है नोट्स भी मांगते ही दे देती है सर और इतना ही नहीं सर मैं फूल देता हूं तो वो अपने बालों में लगा लेती है जब मैं लँच बाक्स लेकर नहीं आता तो अपना आधिस से ज задач मुझे खिला देती है जब भी मैं उसके घर जाता हूं तो मुझे बठाकर वो बहुत अच्छी काफी पिला दी है सर ये तो लव ही है न सर क्या दिया, क्या लिया, क्या खिलाया, क्या पिलाया, यह कोई शुबूत नहीं है, राधा ने तुझे डारेक्ट I love you कहा है क्या, मतलब, देखने से पता चलता है, तो बोलने की क्या जरूत है, सर, आप इस बार में कोई डाउट मत रखिये, सर, डाउट तो हम लोगों को ही र क्योंकि तुम्हारे कौन सेप्ट तो क्लियर है, उद्या जाके कोने में खड़ा हो जा, वहाँ जाके कोने में खड़ा हो जा बेटा, सर, राधा, आओ बेटा राधा, तुमसे बहुत ही छोटा सा काम था, जी कह यह सा, मैं आजकल एक नॉबल लिख रहा हूं, उसका सब्ज तो लब के बारे में तुम्हारा क्या ओपीनियन है, सर, तुम कुछ गलत मत समलना बेटी, मैं तो सिफ इनफॉमेशन के लिए पूछ रहा हूं, हमारी फैमिली बहुत गरीब है सो, माने तकलीफे जहल कर मुझे किसी तरह बढ़ा है, अब सीय बनना ही मेरी जिंदगी का लक लेकिन अब वो नहीं रहे, अब मा ही सब कुछ है, तुम्हारा मतलमे समझ गया, तुम्हारी नजर में बाप का प्रेम बढ़ा है, उसके अलावा और किसी का नहीं, और मा तुम्हारे लिए सब कुछ है, हाँ सर, तुम्हारी बात सुनके मुझे सब कुछ एकदम क्लियर हो आप तुम जा सकती हो, God bless you बेटी, चलो जाओ, आजा रे Krishna, आजा रे Krishna, आजा रे, सुन लिया बेटा, लव करने चला था, तो चल, अब तू मुझे लव की definition समझा दे, लव क्या है पता नहीं, लाइफ क्या है पता नहीं, फ्यूचर क्या है कुछ पता नहीं, लेकिन नोट्बुक से पेज भाड़ कर, लव लटर लिखने में बिल्कुल नहीं हिच की चाते हो, कृष्णा सचिन तींदुलकर को भी लव हुआ था, पर एक बाद सुन ले, वो बैट फेक कर किसी के आगे पीछे नहीं भागा, फिल्मों के पीछे नहीं भागा, वो अपने लक्ष के पीछे भागा, कब के पीछे भागा, ग्राउण में भागा, प्रेक्टिस में प्रैक् all is injurious to health ठीक वैसे ही ये लव नाम की चीज है ना this is also injurious to youth ये उसे बिगार देता है ये शब्द लव love का मतलब है lots of varying emotions जब उम्र बढ़ जाती है ना तो love you के मतलब भी बदल जाते हैं और जब मतलब बदल जाते हैं तो लड़की भी बदल जाती है आज राधा है कल सीता होगी परसों गीता होगी और उसके बाद हो सकता है परीता आ जाए और आखिर में दिल तूट जाएगा प के बाद है कि अवाँ का लग अवाँ क्रिश्णा खाना खाने आजा बेटा आप भी आजाए आ रहा हूं तो बताओ आज क्या लाई हो घर में सब्जी नहीं थी तो टमाटर की चत्नी बनाई है इसी प्राश लाने ना क्रिश्णा तेरे मास्टर जी आये थे उन्होंने कहा तेरी फोटो पेपर में छपी है जरा दे पापा रिजर्ड में मुझे सेकंड राँग मिला है इसलिए मेरे फोटो पेपर में छपी है अब में इंज़िनीरिंग करना ऊंपा सेकंड रांग आया तो मुझे अधो फ्री में सीट भी मिल जायी कश ली हमारी जायदाद हमारी मिलकियत हमारा सब कुछ तो यह ख shark भर के जटनी रोटी भी खा रहे हैं, सुखी है ना हम लोग, बेटा, इस जमीन पर भरोसा कर, ये कईयों का पेट आराम से भार सकती है, अगर तू पढ़ाई करेगा, तो दस लोगों का खर्चा तुछ पर लगाना पड़ेगा, पापा, अगर मैं पढ़ाई करके एंजिनियर बन ग तो थोड़ी सी जमीन बेच देंगे हम, प्रिंसिपल के कहने के मुताबिक मैंने लक्षय चुन लिया और एंजिनियरिंग कॉलेज जॉइन कर लिया, तुने भी यही कोने जॉइन किया, हाँ, क्या बात है, कोई टेंशन ही नहीं अब तो, अब साथ बैठके पढ़ाई करेंगे, अरे यार, अब तो हम कॉलेज में आगे हैं, अब हमें बैट बॉल खेलने से कोई ही रोग सकता है, समझाना, अबे लड़कियां तो देख, एक से एक है, अभी, यह सब शैर की लड़कियां है, अगर उल्टा सीधा बोला ना, तो सीधा कान के नीचे पड़ेगी, अरे तेरा भाई फास्ट बोलो रहा है, अब देखता रहा है, विकेट कैसे गिरते है, यह देख, खुशी ने अपनी कमेंटरी स्टाट कर दी, अब फाइनली मैं तुम्हें एक आखरी बार बताती हूं, यहां के जितने बॉइस है ना, बहुत ही चालू है, बॉइस आ खेलते वक्त हेलमेट ज़रूर पहनना चाहिए, हेलमेट, किसलिए, बैटिंग के दौरान सेफ्टी चाहिए ना, ओ, तुझे क्या बूस्ट बंगवा के दूँ, जाने दो भाई, वो मुझे मार डालेगा, अरे, मैं तुझे बॉक्सिंग करने थोड़ी कह रहा हूं, बस त मुझे जाने दीजे, तु ये कॉलेज के लायक नहीं है, एक काम कर, अपने गाउं वापस चला जाए, भाई, जड़ा दुबला पतला है, संभल कर मारना, हाँ, क्या रहे, हाँ, तेरी तो पहले, हाँ, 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 हाँ अपनी गर्ल्फरेंड खुशी को देख, अरे ये साल भी वही, अब ये हिस्ट्री बन चुकी है, यार, बोर हो गया हूं, मैं, कोई फ्रेश चाहिए, एक दफ फ्रेश, समझा, क्या यार, अगर कोई फ्रेश भी आ गई, तो भी क्या होगा, मतलब, मतलब, तु टाइम पास करेगा, फिर उसे छोड़ देगा, इससे अच्छा, कोई सीधा साधा लड़का उसे मिल जाए, ओ बावा, नेया बकरा देखो तो, हाँ, तुझे बुला रहा हूं, इतरा, कौन से गाउं से है, क्रिशनापूर से, और ये बापरे, वहां से आया है, एर बस से आया है, या प आज की उमीद में, वह ग्रीन ड्रेस वाली वहां वेट कर रही है, तुझा, और उसे आयलव यू बोल के आ, रैगिंग कर रहे हो, सौरी भाई, मैं यह नहीं कर सकता, तो फिर उदर जो खड़ा है ना, जा और उसे टपली मार के आ, भाई क्या कर रहे हो, वह तो बॉड़ी कोनी बेटर है, भाई, ऐसा मार की मुझ फट जाया सालिका, सौरी बॉस, एजी समझा होगा, लेकिन गलत है, क्या मारा यार, क्या वजंदार पंच था, कैमपस में में हमेशा टॉपर को ही सिलेक करती हूँ, और इस कैमपस में मैं तुम्हे अपने लिए सिलेक कर रही हूँ, ओपन ओफर है, I love you, बाई, यार तु उसे चुटकारा पाना चाहता था था ना, उसका पंच देखकर उसने दुझको छोड़ी दिया, तु इस तरह से मेरी जिन्दगी में शामिल है, अंदर सब सो गए हैं क्या, हम लोग सब सो गए, गुड गुड, पर तुम क्यों जाग रहे हो, सैर, वो क्या है न, आप आए तो कोई आपको जवाब देने वाला चाहिए न, इसलिए मैं जागा तुम सार, बहुत होशी आ रहे है तु, हास्टल रूम को बारूम बना दिया है, अटेक, शरावत से बता दो मुझे, मुझे मारने में किस आदमी का हाथ था यहाँ पर, सर, यहाँ आपको आदमी कोन देख रहा है, सर, यह क्या गों देख रहा है, वी आर बॉइस, सर, तो सामय में नियारी, सर, वो कौन था जिसने आपको पीछे से मारा, सिर्फ आप ही तो यहाँ मैं ओ, आप ही ही मैं ओ, तो फिर आप ही ही मैं कैसे बन गए, क्या आप रहा है, सेल्फ अटेक, तुम सब ने मुझे क्यो मारा, देखिए सर, जब हम लोग यहाँ पर मीटिंग कर र हो या लैपटाप पे, वह देख रहे हो, नहीं सर, सच में पढ़ा ही कर रहा हूं, क्या बात है, तुम तो सच में पढ़ रहे हो, देखकर अच्छा लगा, कीचर के बीच में एक कमल का फूल देख रहा हूं, पढ़ो बेटा, अगर यह चाहिए होगा तो बताना, अरे अरे बहुत बढ़िया, बड़े आदमी बनोगे तुम, पढ़ो बेटा, पढ़ो, अरे बापने, सर, क्या होँ सर, आप ठीक तो है न, स्वीट मेमरेज, साल पूरा होते ही वो चले जाएंगे, वो मुझे याद रखेंगे, लेकिन मुझे तुम हमेशा याद रहोगे, पढ़ो बेटा, पढ़कर फस्टो, परेपाप्रे, चंदू, क्रिष्णा, हे, तु यहाँ क्या कर रहा है, यहीं पर एंजिनेरिंग करना हूँ मैं, कितने दिन होगे तुझे मिलकर, अच्छा, तु हैदराबाद में क्या कर रहा है, फिल्मों में असिस्टेंट डिरेक्टर का काम कर रहा हूँ, अपनी कहानी तो रेडी कर ली, बस प्रड्यूसर ढून रहा हूँ, चला कॉफी पीते हुए बात करते हैं, क्या चाहिए, दो कॉफी देना, एंड, कॉफी नही है, दो दिन से कुछ खाया नहीं है, खाना स्टार्ट कर यार, चला, पढ़ाई छोड़कर फिल्मों के पीछे भाग रहा है तो, इतना पागलपन ज़रूरी है क्या, क्रिश्ना, पढ़ाई के बात डिसाइड करता कि मुझे क्या करना है, डिरेक्टर बनना तो मेरा बच्पन से सपना था, रामायन, महाभारत, भकवत कीता, इन सब से ग्यान ल अरे तुझे पता है क्रिश्ना, राधा, राधा भी यहीं हाइदराबाद में है, अच्छा तो वो यहाँ है, अरे एक मिनट रुक, अरे नहीं क्रिश्ना, रख ले भाई, काम आएंगे तेरे अरे चंदू, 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 राधा, कौनसे कॉलेज में है, कोटी विमन्स कॉलेज, अरे चंदू, राधा, काम आएंगे तेरे नहीं है, इतले चंदू, राधा, क्याओे नहीं है, अरे अरे जाता है, क्या है? कि यहां क्यों बैठे हो किताबों के साथ ही पैदा हुए थे क्या चलो चलो ना खुशी कहां जाना है हनीमोन पर जाना है चलो आजाओ लड़कियां ऐसे बोलती है मुझे बॉइफं को गिफ है जो तुम ना है दा यहां करना है यहां शोमी टाट वार्टाव यहां कि यहां है कि अच्छे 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 करने का रीजन तो बता सकते थे ना ऐसी कोई बात नहीं है राधा एंजिनेरिंग कर रहा हूं और यहीं पर होस्टल में रह रहा हूं गाउं जाने तक का टाइम नहीं मिल रहा है मुझे अगर हमारी फ्रेंड्शिप तुम्हारी पढ़ाए के बीच में आ रही थी और इसलिए तुम मुझे अवोइट कर रहे थे तो ठीक है कृष्णा तुम ऐसी बात क्यों कर रही हो रहा था मेरे पढ़ाए का इंस्पिरेशन तुम ही हो अच्छा तुम एच एसी में फर्स्ट आई बाकी एग्जाम्स में भी फर्स्ट आई तो फिर तुम एंजिनेरिंग छोड़कर बीकॉम क्यों कर रही हो तुम्हें तो पता है ना कि मेरा एम सीय बनना है तो फिर उस शोरूम में पापा की जो पैंशन आती है उसमें घर और बहन की मुझे भी तुमसे मिलकर बहुत अच्छा लगा कि कृष्णा लेट हो रहा है चले क्या चलते है तो यहां बैठे हो मोबाइल शॉप में मेरे साथ गायता थे फिर वहां से गुल हो गये कौन थी वो सेस गल या कॉल गल है उसके बारे में एक शब्द गलत बोलाना तो मार ड वह मेरी चान है और सुनो तुम जैसे कितनी भी आया और कितनी भी जाये लेकिन मैं उसके अलावा किसे के बारे में नहीं सोच सकता मेरी चाहत मेरा इंस्पिरेशन यह पढ़ाई में उसी की मज़े से कर रहा हूं I love her अलो कृष्णा मैं रादा बोलो है रादा बोलो रादा वन मिनट कि चलते हैं इसका बिल बना दीजिए थांक यू वेलकम क्रिष्णा विदाउट एम यू ना थिंग और अब्दुल कलामसर ने कहा है एम के बिना हम कुछ हासिल नहीं कर सकते अब्दुल कलामसर मतलब मेरे आइडिल क्योंकि वहीं है जो जिन्होंने यूथ को इंस्पायर किया है ड्रीम भू नहीं जो सोने के बाद आए ड्रीम वह है जब आपको नीन ना आने दे जब तक वह पूरा ना हो जाए और वही ड्रीम में तुम्हारी आखों में देख रही हूँ अमेरिकन कंपनी में जॉब करनी है तो ये बुक्स उम्हारे लिए बहुत हेलपफुल होंगी मेरी फर्स्ट मंत की सालरी से ये छोटा सा किफ्ट हूँ इस वक्त राधा का फोन हलो कि राधा क्या हुआ कि मा की कंडिशन बहुत सीरियस है फोन आया था इसलिए का रही हूं लेकिन तुम्हारे एक्जाम स्टार्ट हो रहे है ना एक्जाम से स्यादा मा इंपॉर्डंट है ना इसे गाउ जाने के लिए निकल ही गई थी लेकिन दिल कि एक बार तुम्हें बता जलती हूं चलती हूं चलती हूं क्रिष्णा मान लगा कर बढड़ना हूं कि राधा जब जब मेरे करीब आई तब तब किसमत उसे मुझसे दूर ले गई और उसकी यादें मेरे दिल और दिमाग में और गहरी होती चली गई क्या रे तुझे कॉलेज के अंदर और कॉलेज के बाहर एक चाहिए क्या कि ठीक है हम लोग एक मांडवली करते हैं मैं अपनी गल्फरेंड तुझे देता हूं और कल राज जिसको तुने टाटा किया ना वो मुझे दे-दे कर दो कि जो एक बाहर दे-दे-दे देर्ड़न कर दो कि अरल्फरेंगली कर मांदर रे देरों और कि अरीक हैं अरे ये किया प्नी देक जह है अरे खुझे हम आप तो हम अ अ है जब इग करेंगे भीम्स ठोड़ दिया ना अब मार पीड ने करेंगे ड्रोमेस झाल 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 यह यह प्यार जो है ना यह कोई एक्सचेंज करने वाला खेल नहीं है प्यार करता है तो सिर्फ प्यार कर आज के बाद अगर राधा का नाम भी लिया ना हटुआ एजूकेशन कम्प्लीट होना यह था कौर्टर फाइनल जॉब जॉइन किया यह था सेमी फाइनल राधा कि ना कोई खबर ना कोई रिपला है उसकी याद में उसकी दी हुई बुक्स बढ़ता रहा और वही मुझे हल्फुल साबित हुई मैं इंटर्व्यू में सेलेक्ट हो गया अमेरिकन कम्पनी में मुझे जॉब मिल गई मेरी लाइफ का फाइनल में चीत गया और अब मुझे मेरा प्यार हासिल करना था तुम्हारे नए प्रजेक्ट के लिए अमेरिका से बहुत अच्छा रिस्पॉंस आया है है हेड ऑफिस अरजेंट्टी तुम्हें अमेरिका भेजना चाहती है तुम अपने तैयारी कर लो इस इस यूर चेक और चाचा जी कैसे हैं आप हाँ मैं एक दम बढ़िया हूँ अरे कृष्णा इतनी सुबह सुबह सब कुछ ठीक तो है ना बेटा हाँ पापा यह रही आपके बेटे की पहली कमाई पूरे एक लाख रुपए हाँ आज तक अपने बहुत मेहनत किये पापा अब इन बकरियों को बेच कर आराम कीजिए कृष्णा आज तेरी लाख रुपए की तनखा आए तो इन सब की वज़य यह बकरियां हैं जब इनसान के अच्छे दिन आते हैं तो उसे पुराने दिन भूलने नहीं चाहिए और मेरे लिए यह बकरियां बिल्कुल तेरी तरह हैं सुरी पपा चल छोड़ना तू घर जा बिटा मैंने जरा चरा कर आता हूं मा मा क्रिष्णा इन कप्रों में कितना अच्छा लग रहा है बेटा मा बढ़ जाओ मैं कोई महमान नहीं हूं बलकि तुम्हारा बेटा हूं यह देखो मा तुम्हारे लिए बनार सी साडी लाया हूं पैन ले लिया पैन अरे जैसे पढ़ लिखकर बहुत बड़ा आदमी बन जाएगा क्या हूँ मा बन गयाना बड़ादमी हूँ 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 हुआ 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 है इस नमस्ते तुम कौन हो बेटा तर आप शयद मुझे भूल से सकते हैं लेकिन मैं आपको नहीं भूल सकता इंटरमेडियेट में था तब मेरा हाँ बटग गिया था आप ही ने मुझे रास्ता बताया था आज आपकी वज़े से मैं इस मुकाम पर पहुचा हूँ सर और तो और कंपनी ने मेरा प्रमोशन किया है सर और मुझे अमेरिका भी मेरी कॉलेज में पढ़ने वाला स्टूडेंट आज अमेरिका में इतनी बड़ी पोजिशन पर पहुच गया है यह देखके मुझे बहुत खुशी हो रही है All the best, God bless you Sir, एक कॉफी पिएंगे मेरे साथ? क्यो नहीं पिऊंगा बेटा, जरूर पिऊंगा पिलाओ Cheers आप पर बहुत गर्व मैसूस होता है मेरे डिसिप्लिन की वज़य से ही तो आज तुम सेक्सेस्फुल हो तो सेलेब्रेशन तो बनता है ना Frustation प्यार की frustration शादी की frustration शादी की तो उसकी बहुत बड़ी frustration Frustation, frustration, frustration बेटा, अभी तुमने मेरी मार्केट में बहुत जादा तारीफ की थी बता सकते हो कि उसकी क्या वज़य थी कुछ बोलो भी बेटा पहले लक्ष हासिल करो, उसके बाद प्यार करो प्यार पाने के लिए अपने लक्ष को कभी भूलना नहीं चाहिए तो ये बात, बेटा, हम तो सबको सही बात ही समझाते हैं कुछ लोग समझ जाते हैं, कुछ लोग नहीं समझते कुछ लोग जो सुनते हैं, वो तेरी जैसे बड़े बन जाते हैं और जो नहीं सुनते हैं, वो मेरे जैसे बेवडे बन जाते हैं बाबू, silence, silence, बाबू, silence, शुछ, सब लोग अपनापू बंद कर लो, मैं डॉक्तर या इंजिनियर नहीं बन पया बेटा, क्योंकि मैं हार गया था, पैयार में, है सर आपकी भी प्रेम कहानी थी देव्दा सर की भी एक प्रेम कहानी थी और तुम्हारे इस बुड़व सर्की को निया है उसकी भी con canary इसकी भीiendo can ARtha drop वह पूछ रहा है जवाब मुझे देने तो तू बीच में अपनी टांक यू अडा रहा है इंटर्टेंबेंट कर रहा हूं अगर पब्लिक में बैटके बात करोगे तो पब्लिक जबाब देगी नहीं जवाब वो देगा जिसे सवाल पूछा गया है आप सवाल पूछिए तू कौन है भासकर पकड़ो तू बार के अंदर क्या फील कर रहा है फ्रस्टेट हो रहा हूं वो फ्रस्टेट हो रहा है क्या यह फ्रस्टेट हो रहा है क्या तो फिर यह बता कि तू फ्रस्टेट हो रहा है अब नहीं होंगा यह बार फ्रस्टेशन निकालने की जगह नहीं है सेलेब्रेशन की जगह एक बात बता आज के बाद अगर तू बार में यहां कर शराब नहीं पीगा तो फ्रस्टेट होगा गायत्री नागराजन को लिखावा मेरा प्रेम पत्र गायत्री मेरी प्रेम का मेरी प्रेम कहानी मेरी जिंदगी थी अलग कैसी हुए सर तब मैं एक बहुत मामूली टीचर था गायत्री के माबाप चाहते थे कि गायत्री की शादी किसी नामी डॉक्टर या इंजिनियर से हो ना कि मुझ जैसे किसी मामूली टीचर से उन्होंने मुझे बहुत जलील किया और कहा कि मैं एक मामूली टीचर हूँ, मेरी आउकात ही क्या है और उन्होंने गैतरी की शादी कहीं और करवा दी तब से ये लव लेटर मैंने संभाल के रखा है आज वो साथ रही तो क्या हुआ, उसकी यादें तो साथ है सौरी सर वैसे बेटा, तेरे प्यार का क्या हुआ? सर, जब पढ़ाई कर रहा था, तब आपने ही कहा था कि अपना फोकस लक्षे पर रखो और आज आप खुदी इस बारे में पूछ रहे हो बेटा, जब तक बच्चा चलना नहीं सीखता, तब तक माबाब उगली पकड़ के उसे चलना सिखाते हैं पर जब चलना शुरू कर देता है, तो फिर वो भागने लगता है, तो फिर गिरने का डर लगा रहता है दोनों ही बातें जायसे, उस हालात में वो जरूरी था, आज के हालात में ये जरूरी है जैसे वक्त बदलता है, वैसे प्यार का मतलब बदल जाता है, और जब मतलब बदल जाता है, तो लड़की भी बदल जाती है उसे प्यार नहीं कहते हैं, क्रिछना माई डियर शिष्ट तु जब भी आएने में देखे तो तुझे वही नजर आनी चाहिए जब तु आखे बंद करे तो वह तेरे साथ है तुझे यह एसास होना चाहिए क्या तुझे कभी ऐसा एसास हुआ है बेटा हर पल हर चकाप बस वही नजर आती है सर अब तेरी लाइफ जरनी सिंगल रोड पर नहीं चलेगी बल्कि हाइवे पर चलेगी वह भी फुल स्पीड में जा उसे अपने दिल की बात बता दे आल थे बेस्ट आल थे बेस्ट मुआ गो थेंक यू सर रदा रदा है कि वहां रदा करें दोना पिल दूना हरा रदा हाइवे है आल अजर यूँआ यूर समय कि किरिस पेड़ूर यूर में अ स्वाभ़ूर नहीं हमा है एगा और स्वार एगा कि वहाई जिजिए कि अतवर पेस्तों आहँ लागा है। सब लोग ठीक है छोटी कॉलेज गई है तुम्हारी पढ़ाई कहां तक पहुंची कर रही हूं तुम क्या कर रहे हो क्रिश्णा सॉफ्टेक में जॉब कर रहा हूं कल ही मेरा प्रमोशन हुआ है और नेक्स्ट वीक में यूइस जा रहा हूं कॉंग्राट्स कृष्णा राधा छोटा सा गिफ्ट प्लीज ले लो थैंक्स राधा मुझे तुमसे कुछ बात करनी है राधा क्रिश्णा कैसे हो बेटा ठीक हूं अंटी बैठो बैठो अरे राधा आए हुए महमाल से सिर्फ बाते ही करती रहोगी या चाय नाश्ता भी खिलाओगी अरे मैं तो भूली गई बहुरी अब लेकर आते हो मुझे माफ कर दो पीटा तुम्हारे दिल में क्या है मुझे अच्छे से पता है पर मेरा मेरा ये घर मेरी बेटी के सारे चल रहा है मेरी बेटी से मुझे बहुत उम्मीद है मेरे सपनों को बिखेरो मत बेटा अगर तुम इस बात पर अड़ जाओगे कि तुम्हें मेरी बेटी राधा ही चाहिए तो मैं और छोटी फास ही लगा लेंगे मैं तुम्हारे आगे हाथ जोडती हूं मेरी बेटी को बहुल जाओ राता आ रही है अरे बेटा मैं एक बात तो तुमसे पुछना भूल ही गई तुम्हारे ममी पपा की तबियत कैसी है ठीक है अटी खिशना कॉफी रहने तो मैं चलता हूं राधा क्या हो ग्या कम से कम कॉ पी लो पी लेता लेकिन कुछ अजट है इसलिए जाता हूं जाते समय जा कर आता हूं ऐसा कहते है जाता हूं ऐसा नहीं कहते है ठीक है हुआ है हुआ हुआ है हुआ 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 है हुआ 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 ह तुम्ही आइडी कार्ट? तुम्ही एडी कार्ट? घर में बूलाए थे, इसलिए मैं देने आई हूँ, कृष्णा कर दो चाले कार्ट? नदुम्ही एडी कार्ट? की एड़िने का रेका रेका, आई हाले के West की सारी का वारा हूँonne कि उस दिन जो गया था तो आज वापस लोटा हूं ड्रैवर का रूख ना बेटा सब के साबने मेरी इज़त मत उच्छा लो चाहो ते मेरा गोल्ड मेडल रख लो बाखी के पैसे में जल्दी ही दे दूंगा आपको देना है पचास अजार रुपए बाखी का कहां से देंगे निकालो इनको यहां पर से जल्दी एलो निकालो सब सब्सक्राइब यह यहां से यह गोल्ड मिडल और उसके अंदर कर एक प्लेट इडली दादीमा येलो बेटा कि बहुत भूख लगी है बेटा यह ले और खालिक ले नहीं दादी नहीं मेरे पास आपको देने के लिए पैसे नहीं है दादी पैसे देने की जरुरत नहीं बेटा तू बस पेट भर के खा मेरे बच्चे पेट भर के खा अरे ये क्या हजार रुपे दे रहे हो बेटा रख लीजिए दादीमा महिनाबर काम करूंगी फिर भी इत्ता नहीं कमाऊंगी नहीं दादीमा रख लीजिए रख लीजिए कर दो कि अदे आजिये अरे चलो आजये मेडम मोगायी अरे नमस्ते अरे यह सब क्या है सिनू इसके क्या जरुरत थी मैं तुम्हारी क्लासमेट सुझाता हूँ समझ गये अच्छा सबंदर आ गये जंद और दूसरे आगए पर आई यह आई आई आए आई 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 आ मैं जिस दुनिया में जीता हूँ उसमें राधा नहीं है पर वही मेरी दुनिया है यही सोचकर मैंने इतने दिन गुजार दिये उसकी जब भी याद आती थी एरपोर्ट की तरफ निकल पड़ता था लेकिन तभी उसकी मां के आंसु मुझे याद आते थे और कदम रुख जा एक नया मोड मिलेगा कि आज भले कुछ भी हो जाए मैं अपने दिल की बात राधा को बोल कर ही रहूंगा लेकिन कहीं ऐसा तो नहीं कि राधा की शादी हो गई हो नहीं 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 पर अगर शादी हो गई होगी तो हिसा क्रीं तर्फ नो नो चांस ना ये गाहों बदला है और ना मेरे राधा बदली होकी यह मुझे अच्छा से पता है राधा सिर्फ मेरी है करिशना करें यह थोड़ी यह थोड़ी हूं थोड़ी खराब होगई यह थोड़ी खराब होगई सूट में क्या मस्त लग रहा है यह थोड़ी सर नहीं मैं वही एबी सीडी वाला कृष्णा हूँ सर यह वेंकटेशवर भगमान का शरिंगार करने में काम सकता है यही आपको मिला हुआ गवरो है आपकी आपरू है संभाल कर रखिये बठी है तब तेरा ही इंतिजार कर रहे है क्रिष्णा ए क्रिष्णा हमारे नेक्स्ट गेस्ट आ चुके है मिस्टे कृष्णा क्रिष्णा क्रिष्णा प्लीज कम आउं थाइस नमस्ते गॉड ब्लेस यो थे चंदू है सुजाता है अलो माइडियर स्टूरेंस यह आपके बल है आपकी यादे है आप लोग एक एक करके आए और अपने अपने अधीद को शेयर कीजिए सबसे पहले सुजाता फ्लीज पुझज निय गुरुजी और मेरे प्यारे दोस्तो नमशकार एक स्टूडेंट की सकसेस के पीछे एक टीचर का हाथ जरूर होता है और आज हमारे सारे गुरुओं को मैं मेरी सकसेस का पूरा श्रेय देती हूँ अगर हमारे गुरू ने हमें सही वक्त पर डाटा नहीं होता तो आप जहां पर है तेरी नजर क्या राधा को डोल रही है ऐसे गुरू मिलने के कारण अब हम हमारे बच्चों को भी अच्छी शिक्षा दे सकते हैं एक अच्छा नागरिक बना सकते हैं हमारी जिंदगी में हमारे माबाब के अलावा अगर किसी और का श्रेष्ट स्थाना है best इसलिए मैं हमारे सारे गुरुओं को दिल से नमं करती हूं मेरे साथ्योंने मुझे आज यहाने का मौका दिया, इसलिए मैं उनका तहे दिल से शुक्रदा करना चाहती हूं थैंक यू अब हमारा क्रिष्णा दो शब्द कहेगा क्रिष्णा सबको मेरा नमशकार फ्रेंड्स एक एम लेकर चलने वाला कभी-कभी आगे भी जा सकता है और पीछे भी रह सकता है मेरी तरह लेकिन लक्षा हासिल करना जरूरी है जो भी हम हासिल करते हैं वो हमें शिक्षा देने वालों का बड़पन होता है मैं आप सबसे एक बात कहना चाहता हूँ मान लीजिए कि हम किसी भी रास्ते पर चल रहे हो उस पर कोई बड़ा सा एक पत्थर पड़ा होता है सब लोग उसे लात मारते वे आगे बढ़ते हैं लेकिन एक शिल्पकार उसी को एक रूप देता है रास्ते में पड़े पत्थर को वो मूर्ती में तबदील करता है वही ठोकर मारने वाले उस पत्थर के सामने हाँ चोड़कर उसकी पूजा करते हैं लेकिन फिर भी उसे आकार देने वाले शिल्पकार को कोई नहीं पूछता और शिल्पकार भी कोई आशा नहीं रखता है वो दूसरे पत्थर ढूंड कर उसे आकार देने में लग जाता है आज मैं एंजिनियर, सुज़ता आईयस, चंदू डिरेक्टर, डॉक्टर्स, लॉयर्स, एंजिनियर्स हैं लेकिन हमें बनाने वाले सर वो तो बेचारे कहीं पीछे की सीटों पर बैठे हैं और हमें तो पहुँचा दिया उन्होंने इस स्टेज पर माँ भाप अपने बच्चों को जायदाद बाटने में कम ज्यादा तो कर सकते हैं पर एक गुरू के पास जो विद्या होती है, वो कभी भी किसी विद्यार्थी को वो कम ज्यादा नहीं बाटता और यही उनकी महानता है इस प्रपंच में से हर किसी को कुछ ना कुछ बना कर वो लोग खुद जैसे हैं वैसे ही रहे और वो शक्स हैं मेरे गुरू गण और इसलिए आज मैं गुरूर देवो भवन नाम का ट्रस्ट स्थापित करना हूँ फ्रेंट्स आप लोग यह समझ रहे होंगे कि मैं अपनी लाइफ में सक्सेस्फुल हूँ लेकिन नहीं मैं फेल हूँ यह एंजिनेरिंग का जॉब अमेरिका में जॉब यह सब मुझे कैसे मिला एक लड़की की वजह से एक लड़की की इंस्पिरेशन की वजह से अगर वो मेरी जिन्देगी में ना आई होती तो आज मैं इस टेज पर ना खड़ा होता वो यहां आएगी मैंने सोचा था पर नहीं आई अपने प्यार को हासिल करने वाला ही लाइफ में सक्सेस्फुल होता है लेकिन मैं तो हार गया पूरी तरह से मैं हार गया इस स्कूल लाइफ की मेरी यादें और वो आएगी ऐसा मैंने सोचा था कबसे मैंने अपने दिल में कितनी बातें छुपा कर रखी थी उसके लिए ताकि कभी तो उसके साथ शेयर कर सकूं मैं अक्षणों को काली भैंस के समान मानता था लेकिन उसने मुझे रहा दिखाई अंधेरे से काली हुई मेरी दुनिया में वो एक रोश्नी बनकर आई थी मैं रास्ता भटग गया था तो मुझे मंजिल दिखाई और वो खुद कई खो गई मुझे प्यार सिखाकर प्यार की परिभाशा ही उसने बदल दी मैं उसके लिए जान दे सकता था लेकिन वो तो अब तीर की तरह निकल गई अब तो उसकी यादे ही मेरी सिंदगी है चंदू एक बार राधा से मिलना है यार मैं इतनी दूर तक आया हूँ उससे मिलकर कम से कम एक बार बात तो कर लो प्लीज क्रिश्णा पता नहीं राधा किस स्थिती में होगी तू जाकर बात करेगा तो ठीक रहेगा क्या अगर उसकी शादी हो गई हो तो क्या तू सेह पाएगा राधा को तू कितना प्यार करता है मैं जानता हूँ तू उसके दिल के बहुत करीब है तो अब क्या तू वो मिटाना चाहता है ऐसे ही रहने देयार ड्राइवर चलो कर रूको कर रूको ए ए क्रिश्णा क्या कर रहा है चंदू क्या हुआ देख हां मुझे पसंद कर दीये यह माहा लिखा है क्रिश्णा वु राधा ने लिखा इसकी क्या घंडी है यहाँकि लोगों को इस नदीपर बहुत वश्वास है पत्थर पर अपनी इच्छा लिखने से पूरी हो जाती है वश्वास विश्वास है मुझे, चाहे किसी ने भी लिखा हो, लेकिन मेरा विश्वास है, राधा मुझे मिलेगी, कृष्णा मा पर मुझे विश्वास है, राधा मुझे जरूर मिलेगी, चल गाड़ी में बैठ, ए, कार गुमा राधा, राधा रादा? रृष्णा? क्रिष्णा, आओना बेठो कैसी हो राधा ठीक हूं क्रिश्णा तुम कैसे हो मैं भी ठीक हूं मेरी गुडिया दीदी के साथ अच्छे से खेली ना चलो पापा बुला रहे हैं ठांक्स राधा चलती हूं पड़ोस वाले दीदी की बेटी है मेरे बिना रहती ही नहीं क्रिश्णा तो कोड़े बनाने जा रही थी कुष्टिर्र को खा कर जाना हाँ ठीक है राधा तुम्हारी मा को कुष्रे एक साल हो गया है तुम सी ए बनना चाहती थी ना तुम्हारी एजुकुशन का क्या मा की मौत के बाद मैं अपनी पढ़ाई कांटिनियू नहीं कर पाई क्रश्णा तुम्हारी चोटी बहन भी तो थी वो क्या कर रही है मेरी बहन को मैंने बी टेक तक पढ़ाया फॉर्स्ट यर में ही उससे एक लड़का पसंद आ गया तो मैंने दुनों की शादी करवा दी तुम अमेरिका में सेटल हो गए हो यह चांद कर मुझे बहुत खुशी होई क्रिश्णा सब कैसा है वहां पर तुम्हारा जॉब तुम्हारी लाइफ बढ़िया है राधा एक गिलास पानी मिलेगा मठका वहां पर है प्लीज ले लो न ऐसी बात नहीं है राधा एतने दूर से आया हूं तो मैंने सुचा था कि तुम्हारे हाथों से एक लास पानी पीलूंगा आरे सॉरी कृष्णा रुको अभी देती हूं कि तुम्हारे है ये लो पानी कृष्णा राधा ये पहर वो एक दिन मैं मा को हॉस्पिटल लेकर जा रही थी तब मा क्या हो रहा है मा और तब भगवान ने मुझसे मेरी मा को चीन लिया और साथ-साथ मेरा पैर चीन कर मुझे अपभाहिज बना दिया राधा आज तक मैंने अपने दिल की बात तुम्हें पर बहुर ने चुपासकता I love you Radha I love you I love you I love you I love you आज से तुम्हारी सारी जिम्मेदारी मेरी है अब इसकी जरूत नहीं है कि चलो चलते है Radha मेरी मा बच्पन में ही मर कई थी एरे बापा ने दूसरी शादी की थी क्रश्ना भगवान हमेशा ताकतवर की ही परीक्षा लेता है और उनको मुस्कुराहट भी भगवान ही देता है मेरी बेटी ने अपने प्रेम का आखिर तक इंतिजार किया और भगवान ने उससे आखिर में मिलाया भी जो लक्षे को हासल करता है वो विजई कहलाता है और जो लक्षे के साथ प्रेम को भी हासल करता है वो परीपोर्न विजई कहलाता है लाइफ के चैंपियन मेरे Radha और वेटा वो सीधी साधी राधा अब क्रिष्णा राजा की रानी बन गई है और वो आज के फंक्शन की हमारी चीफ गेस्ट है क्रिष्णा वेलकम राधा तुम ठीक हो ना आओ तुम लोगों का वेट कर रहे हैं सब लोग प्लीज आओ रेडी हो ना तुम हाँ रेडी सर सर आने के लिए शुक्रिया थेंक यू सर क्रिष्णा क्यामरा का स्विच आउन करो साउंड रोलिंग स्टार्ट कैमरा आप जानते हैं सबसे किमती चीज क्या होती है सबसे किमती चीज होती है महबबत और जब सची महबबत मिले तो उसके लिए कुछ भी कर गुजरना चाहिए उसी में प्यार की जीत है